पाकिस्तान में चुनावी नतीजे करीबन करीबन साफ हो चुके हैं लेकिन जो चुनावी नतीजे निकल कर सामने आया उसने हर किसी को हैरान कर दिया है और हैरान इसलिए कर दिया है क्योंकि जेल में बैठे हुए इमरान खान के जो नेता है वो जीतते जा रही है अभी का आक प्रवा हैं वो फिलाल पीछे चल रहे हैं अब असे में हर किसी के मन में ये सवाल आ रहा है कि जब जेल बैटहे हुए إmirретा खांथ तो आकेर ये नेता जीत कैसे जा रही है क्या इतनी जाधा है कि वह जेल में बैट कर भी लोगों के दिलों में राज कर रही हैं अब आप इसके पीछे के strategy समझें स्ट्राटेजी समझने से पहले एक सवाल लोगों के मन में जो है जाहिर सी बात ही आ रहा है और वो ये है कि अब जब लोग जीत रही हैं जो इमरान खान के समर्थक हैं जो इमरान खान के नेता हैं क्योंकि आप वक्त याद कीचे जब सेना की त्रफ से कुछ इस तरीके से शडियंत्र रचा गया कि इलेक्शन कमीशन ने इमरान खान की जो पाटी है उसका जो चुनाव चिन था यानि की बैर उसे पूरी तरीके से रद कर दिया इतोना है अब आप ये समझे रैलिया रद कर दी गई चुनाव चिन जो है वो पुरी तरिके से रद कर दिया गया कोई भी जो रैली ए उनकी और ग्वोखना ए मिराज करने लग गई लेकिन आप यह भी रूसे जीत है उस जनता की भी जो इस बात के लिए साफ तोर पर कह रही है कि अब हम सेना के खिलाफ हला बोलने के लिए तयार है क्योंकि पाकिस्तानी सेना जो है वो किस तरीके से हमने देखा पिछले दिनों जनरल शरीफ को जो है जिताने के लिए हर मुम्किन कोशिच जो है उनकी तरह से की जारती वो चाहते थे कि नवाज शरीफ जो ह अब यह समझे कि सबसे बड़ा सवाल यह होता है कि अकिर इम्रान खान जीते तो जीते कैसे भाई जब उन्होंने चुनावी रैलिया नहीं की उनके पार्टी का चुनाव चंता वो बैन कर दिया गया तो मैं आपको बताते हुए बड़ी असान सी स्ट्राटेजी जो है इम्रा के नेता हैं वह उतर गए निर्दल उम्हे द्वार के तोर पर और अब जाभन निर्दलिया उम्हेद्वार के तौर पर उत्रे तो सबसे बड़ी बात थी वह थी अपनी आवाज जंता तक पहुचा आने के लिए लेकिन क्या करते इलेक्षिन कमीशन ने तुमने और कर दिय जो है इम्रान खान के तरह से की कि उसमें वो नजर भी नहीं आते थे सिर्फ उनका भाशन चलता था और भाशन में सर्फ उनकी फोटो नजर आती थे और पीछे बैंग्राउंड में जो है वहां पर उनकी आवाज जो है वो साफ तौर पर सुराई देती थी जब उनकी पहली रैली हुई थी तो एक लाग से जादा लोग पहुचे थे अब आप ऐसे में समझें कि उनके उपर जो कुछ भी बीतरा है पाकिस्तान में सेना की तरह से जो कुछ उन्हें टार्गेट किया जा रहा है उन सभी बातों को लबो लबाब करके जो है इमरान खान अपनी रैलिय सेना के अलगा यह है इम्रान खान के यह जो नेता है इनहें किसी भी पार्टी के वोट करने के लिए जो है या मारी जिए नवाश शरीफ की बात कर लें बिलावल भुट्टों पर विश्कर न 있지 सेन गाई स्वाफ पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान की जनता पाकिस्तान की सेना के खिलाफ खुल कर अब मोर्चा खोल चुकी है झाल